एक गाओं में विमल नाम का एक लकड हारा रहता था वो लकडी के फरनीचर बना कर अपना घर चलाया करता था आईए आईए विमल की दुकान पर आईए और अपने घर के लिए फरनीचर ले जाईए अपने घर की शोभा बढ़ाईए अरे विमल इतनी सुबा सुबा दुकान खोल लिया आज तो तुने क्यों कोई बात है क्या मेरे घर की हालत बहुत ही खराब हो गई है विमला दिन रात मुझे कोस्ती रहती है अब पैसा नहीं आएगा तो घर कैसे बनेगा तभी हाथ में नाश्ते का डबबा लिये विमला वहाँ पहुचती है आज कमला आई थी कह रही थी उसने एक घर लिया है घर में स्विमिंग पूल थियेटर क्या कुछ नहीं है वहाँ फार्म हाउस है फार्म हाउस लो नास्ता लेकर आई हूँ बिना खाए ही आ गए थे तुम तुम्हारे ताने सुनने के बाद कहां से जाएगा खाना विमला नाराज होकर घर चली जाती है तुझे तो लकडी का काम आता है ना तो बस एक बास का घर क्यों नहीं मना लेता बास का घर? हाँ, मैं अभी ही जंगल जाकर बास लेकर आता हूँ विमल जंगल जाने के लिए निकल पड़ता है रास्ते में उसे शेर का बच्चा दिखता है ए भगवान, शेर का बच्चा, कल तो ये गाउ में भी आ सकता है नीचे घर बनाना सेफ नहीं, मैं घर पेड़ पर बनाऊंगा, मेरे बास का घर विमल पेड़ के उपर बास का घर बनाता है और लकड़ी के फरनीचर से उसे सजाता है वा जी वा, इतना बड़ा घर, आपको तो मैंने नकारा समझा था पर आपने तो एक रात में इतना बड़ा घर बना दिया, पर स्विमिंग पूल कहां है? हाँ हाँ, वो भी तयार करता हूँ तुम्हारे लिए विमल स्विमिंग पूल बनाने के लिए खुदाई शुरू करता है वो और सोहन रात बर खुदाई करते हैं तब ही विमल का कुदाल एक बकसे से जा लगता है अरे, ये देख क्या बकसा जैसा है सोहन उस बकसे को बाहर निकालता है और दोनों मिलकर उस बकसे को खोलते हैं बकसा सोने हीरे मोतियों से भरा हुआ था बाग ये खुल गए भाई हमारे ख़जाना हाथ लगा है विमल ये स्विमिंग पूल तो हमारे लिए अच्छी किस्मत लेकर आया है दोनों मिलकर उस ख़जाने को बाट लेते हैं विमल उस ख़जाने के बारे में अपनी पतनी को कुछ नहीं बताता और कुछ ख़जाने के कुछ पैसे से एक बहुत बहदरीन स्विमिंग पूल बनवाता है पूल फुली स्टॉमेटिव रहता है विमल के अलावा अगर कोई भी उस पूल में जाए तो पूल एक केज में बदल जाता अगली सुभा कमला की बातों से विमला नाराज होकर विमल से कहती है कभी तुम्हारे कारण कोई मेरी तारीफ कर दे हो ही नहीं सकता पेड पर घर बनाया है कुछ सोच कर ही किया है ये मैंने कुछ दिनों में समझ जाओगी उसी रात गाओं में शेर आ जाता है सब अपने घरों से बाग खड़े होते हैं शेर लोगों के घर में घुस जाता है बचाओ बचाओ गाओं में शेर घुस आया है बचाओ बचाओ शेर खेतों के रास्ते आये हैं हसल तबाह हो गई अपने अपने घरों के दर्वाजे बंद कर लो गाउं की भगदड में बस एक विमल ही आराम से अपने घर की बालकोनी से सब देख रहा होता है अरे तुम तो मुझे मरवा कर ही मानोगे क्या अब बाहर मत देखो शेर का भरोसा नहीं है उपर ही आ जाएगा चलो अंदर चलो अहीं तो मैं चाहता हूँ कि शेर उपर आना चाहे और गाउंवाले बच जाए औरे मती मारी गई है तुम्हारी विमल एक पत्थर शेर के करीब फेकता हुआ कहता है आजा आजा इदर आजा शेर की नजर विमल पर बढ़ती है और वो जैसे ही आगे बढ़ता है स्विमिंग पूल में गिर जाता है पूल केज में बदल जाता है अगली सुभा सब मिलकर उस शेर को जंगल में छोड़ देते हैं विमल की समझदारी से शेर पकड़ में आ जाता है के कारण जिन जिन लोगों को नुकसान हुए थे विमल अपने खजाने से उनकी मदद करता है और सभी लोगों को बास का घर बनाने में मदद भी करता है विशाल मटका स्विमिंग हूल सोहन एक बिना माबाप का बेटा था अब वो अपने चाचा चाची के साथ ढोलपूर गाओं में रहता था और एस सोहन के बच्चे कहां मर गया देख तो छुटकी और मोनू स्कूल से आ गए हैं उनका बैग अंदर रख और उनके लिए खाना लगा सोहन ने मोनू और छुटकी को खाना दिया और खुद भी खाने बैट गया पर ये क्या अरे तुझे किस ने कहा था खाने को कहकर अनीता ने सोहन के हाथ से प्लेट छीन ली और खुद खाने लगी और चल ये सारे बरतन अच्छी तरह से धोकर रख दे अगले दिन सोहन की नीन सुभा समय पर नहीं खुल पाती अरे क्या हुआ अब तक सो रहा है चाची मुझे बुखार है मुझे आज काम नहीं होगा चल निकल मेरे घर से और सी कहीं का मैं कहा जाओंगा चाची मुझे बाहर मत निकालो पर चाची घर के दर्वा से बंद कर लेती है सोहन हिम्मत करके घर से बाहर दूसरे गाउं की और चल पड़ता है धीरे धीरे चलते चलते वो एक नधी के किनारे पहुँचता है थोड़ी देर में उसे किसी के रोने की आवाज सुनाई देती है और थोड़ा आगे जाकर देखता है कि एक मचली नुमा सुन्दर सी लड़की की पूँच एक विशाल से पत्थर के नीचे दबी पड़ी है कौन हो तुम और तुमारी ये हालत किसने की मेरी पूँच इस पत्थर के नीचे से निकालो मैं यहाँ धूप सीखने आया करती हूँ और कल मैं पत्थरों के रास्ते से जा रही थी तभी मेरी पूँच पत्थरों में फस गई सोहन बहुत मुश्किल से पत्थरों के अंदर से जलपरी की पूँच को बाहर निकालता है जलपरी बहुत खुश होती है और सोहन का हाथ पकड़ कर उसे नदी में खीच लेती है नदी के नीचे की दुनिया बहुत सुन्दर थी रंग बिरंगी मचलियां और अनेकों जलपरियां वहां दिखाई दे रही थी लो कर लो बात, मैंने तो तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं पूछा मेरा नाम सोहन है और सोहन ने अपने जीवन के बारे में सब कुछ पता दिया और रोने लगा आज से तुम हमारे महमान हो, तुमने मेरी जान बचाई है और मैं इस मचली लोग की राजकुमारी हूँ जितने दिन यहां रहना चाहो, रह सकते हो जल्परी ने सोहन को भरपेट भोजन और मिठाईयां खिलाई उसे नए कपड़े पहनने को दिये दो-तिन दिन आराम करने के बाद सोहन को अपना घर याद आने लगता है वो जल्परी से कहता है मैं अब अपने घर जाना चाहता हूँ जल्परी ने सोहन को खुशी-खुशी विदा किया और चलते समय एक बहुत विशाल मटका स्विमिंग पूल की तरफ इशारा करते हुए सोहन को कहती है ये तुम्हारा है ये तो बहुत विशाल है मैं इसका क्या करूंगा और मैं इस विशाल मटका स्विमिंग पूल को लेकर कैसे जाऊंगा? अरे, ये देखने में तुम्हें विशाल लग रहा है अपनी आखें बंद करो और एक मंत्र बोलो विशाल मटका स्विमिंग पूल बन कर होजा छोटा तीन बार ये मंत्र बोलना है थोड़ी देर में विशाल मटका स्विमिंग पूल छोटा हो गया और सोहन ने उसे अपने हाथों में उठा लिया ये जादोई विशाल मटका स्विमिंग पूल है इसमें जो भी व्यक्ति डुपकी लगाएगा उसकी बीमारियां दूर हो जाएंगी सोहन विशाल मटका स्विमिंग पूल छोटा होने पर जलपरी से विदा लेकर अपने घर की और बढ़ चला रास्ते में सोहन को कुछ लोग रोते हुए दिखाई पड़े सोहन उनके पास जाकर बोला क्या बात है आप लोग इतना क्यों रो रहे हो हरे क्या बताए हमारे गाउ में एक अजीब सी बीमारी फैली है जो शरीर में बहुत खुचली पैदा करती है फिर शरीर को कमजोर कर एक हफ़ते में मार देती है ये कौन सी बीमारी है? हमारे गाउं में तो ऐसा कुछ भी नहीं है। एक बुढ़ा व्यक्ती बोला, बेटा, एक साल से हम दो तीन गाउं इस बीमारी से जूज रहे है। काका, ये कौन सा साल चल रहा है? काका ने उसे चो बताया, उसको सुनकर सोहन के होश उड़ गए। असल में जलपरी के राज्य में एक दिन तीन महीने के बराबर था और सोहन वहां तीन-चार दिन रुका था। यानि की लगभग एक साल बाद सोहन अपने गाउं की और लोट रहा था। लोगों को रोते चिलाते देख सोहन वहीं रुक गया और सब को एक मैदान में चलने को कहा। वहां जाकर सोहन ने अपने हाथ में लिए मटके को मंतर की सहायता से विशाल मटका स्विमिंग पूल में बदल दिया और सब लोगों को कहा कि सब इसमें बारी-बारी से डुप की लगाओ। और फिर चमतकार हो गया। दस मिनट में ही लोगों की बीमारी दूर हो गई। पूरे गाउं में विशाल मटका स्विमिंग पूल वाली बात आग की तरह फैलने लगी। बात पहुची सोहन के चाचा चाची के कानों तक छुटकी को ये बीमारी लग चुकी थी। सोहन के चाचा चाची भी गए विशाल मटका स्विमिंग पूल में छुटकी को डुप की लगवाने। वहाँ बहुत भीड लगी थी एक बड़े से शेक्त्र बे एक बहुत बड़ा विशाल मटका स्वीमिंग पूल दिखाई दे रहा था सोहन तु कहां चला गया था रे? चलो, अब हमारे साथ घर चलो कुछ दिनों बाद सोहन अपना मटका लेकर चाचा चाची के पास वापिस आ गया उस दिन घर में खाने को अनाज बिलकुल भी नहीं था जब सोहन ने आखें बंद कर ये मंत्र पढ़ा कि विशाल मटका स्वीमिंग पूल हो जा बड़ा तीन बार बोला तो विशाल मटका स्वीमिंग पूल बहुत बड़ा हो गया और उसमें चमकीला पानी चमकने लगा विशाल मटका स्वीमिंग पूल में से एक डुपकी लगाते ही भोजन हाजिर हो गया विशाल मटका स्विमिंग पूल की सहायता से रमेश ने अपना साइकिल रिपेरिंग का काम भी शुरू कर लिया एक बार दूर दराज के गाओं में सूखा पड़ गया सभी लोग काफी परिशान हो गए कि पानी कहां से लाएं अचानक एक दिन कुछ लोग सोहन के पास आए हमारे गाओं में सूखा पड़ा है विशाल मटका स्विमिंग पूल की सहायता से सूखे से राहत दिलवा दो सोहन ने विशाल मटका सूखे की समस्या समाप्थ हो गई अब चाची को सोहन की जैजैकार अच्छी नहीं लग रही थी उसने विशाल मटका स्विमिंग पूल को चुराने का निर्ने किया और एक राच चुपके से उसे चुरा कर बाहर ले आई और मंतर की सहायता से उसे विशाल मटका स्विमिंग पूल बना लिया फिर उसमें उसने डुपकी लगाई विशाल मटका स्वीमिंग पूल मुझे दे दो हीरे जवारात दूसरी डुपकी लगाई विशाल मटका स्वीमिंग पूल मुझे दे दो सोने के गहने ये दोनों चीजें विशाल मटका स्वीमिंग पूल से अनीता को मिल गई अब तीसरी डुपकी में उसने विशाल मटका स्विमिंग पूल तु सोहन को अपने अंदर डुबा ले और उसका अंध हो जाए विशाल मटका स्विमिंग पूल से कोई भी गलत इच्छा नहीं मांग सकते थे ये बात अनीता को नहीं पता थी इतना कहते ही अनीता स्विमिंग पूल में डूबने लगी उसकी आवाज सुनकर आसपास पड़ोस के काफी लोग सोहन और रमेज भी आ गए सोहन को बात समझते देर नहीं लगी और उसने विशाल मटका स्विमिंग पूल में डूबकी लगाई और कहा हे विशाल मटका स्विमिंग पूल मेरी चाची से गलती हो गई है उन्हें माफ कर दो और छोड़ दो थोड़ी देर में चाची स्विमिंग पूल से बाहरा कर बोली मैं बहुत शर्मिन्दा हूँ, मुझे मेरे किये की सजा मिल चुकी है, अब मैं कभी लालच नहीं करूँगी और सोहन को मोनू की तरह प्रेम से रखूँगी कुछ महीनों में सोहन स्कूल भी जाने लगा है अनीता उसे मौनू और छुटकी की तरह प्यार करने लगी है किसी ने सही कहा है, कभी किसी का बुरा मत करो किसी का बुरा मत करो भी किसी का बुरा मत करो भी जाने लगी है